दो कदम देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अंकुर पांडे। खबरों की शुरुआत करेंगे इससे पहले बड़ी खबर Ranchi से। हेमंत सोरेन की ताजपोशी आज, तो वहीं चौदहवें मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन शपथ लेंगे। शपथ के दौरान इंडिया गठबंधन की ताकत देखने को मिलेगी। शपथ ग्रहण समारोह के दौरान कई नेता भी शामिल हो रहे हैं। मोराबादी मैदान में इसको लेकर के कार्यक्रम रखा गया शाम चार बजे का समय, जब सीएम शपथ लेते हुए नजर आएंगे। और आपको बता दें, चौदहवें मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन शपथ लेंगे। राज्यपाल संतोष गंगवार जो शपथ दिलाएंगे। तो हेमंत सोरेन की ताजपोशी आज। और देखिए, शपथ ग्रहण समारोह को लेकर के तमाम तैयारियां यहां पर की गई हैं। मोराबादी मैदान से हमारे साथ हमारे संवाददाता सूरज हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। सूरज, देखिए शाम को होने वाले कार्यक्रम को लेकर के फिलहाल क्या कुछ तैयारी आप देख पा रहे हैं, क्योंकि एक बड़ा कार्यक्रम रखा गया है और इसको लेकर के तमाम तैयारियां की जा रही हैं और ऐसे में कहा जा रहा है कि तमाम नेताओं का भी जमावड़ा यहां पर देखने को मिलेगा।
देखिए, झारखंड के चौदह मुख्यमंत्री के तौर पर आज हेमंत सोरेन की ताजपोशी है। थोड़ी देर के बाद यह कार्यक्रम शुरू हो जाएगी। झारखंड के राज्यपाल संतोष गंगवार उन्हें सीएम पद की यानी मुख्यमंत्री पद की वो शपथ दिलाएंगे। एक बड़ा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है Ranchi का मोराबादी मैदान में। हजारों की संख्या में जो इंडिया गठबंधन के कार्यकर्ता है वो पूरे राज्य भर से आए हुए हैं। इसके अलावा अगर हम मुख्य अतिथियों की बात करें तो मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे, राहुल गांधी होंगे, ममता बनर्जी, सपा नेता अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान होंगे। इसके अलावा कई राज्यों के मुख्यमंत्री, चाहे वो तेलंगाना की बात कर रहे हैं, तमिलनाडु की बात कर रहे हैं, ऐसे कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी शामिल होने वाले हैं। थोड़ी देर के बाद ये कार्यक्रम शुरू हो जाएगी और ये Ranchi के मोराबादी मैदान का नजारा है। देखिए, पांच लेयर में ये बैठने की जो कुर्सियां हैं वो लगाई गई है और भारी संख्या में जो इंडिया गठबंधन के कार्यकर्ता है वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं।
हम्म हम्म
यानी राज्य भर के तमाम जिलों से जो कार्यकर्ता है वो यहाँ पहुंच रहे हैं। बैठने के लिए पांच रो में यहाँ पर चेयर लगाए गए हैं। इसके अलावा वीवीआईपी, वीआईपी और जो विधायक है, जो सिटिंग विधायक, उनके लिए बैठने की अलग व्यवस्था किए गए हैं। इसके अलावा जो पूर्व विधायक है उनके लिए भी अलग व्यवस्था किया गया है। इसके अलावा अन्य जो राज्यों से जो अतिथि आ रहे हैं उनके लिए भी अलग व्यवस्था यहाँ पर किया गया बैठने के लिए।
हम्म
मैं आपको मुख्य मंच दिखाऊंगा, ये मुख्य मंच है और ये मैं मुख्य मंच दिखाऊंगा जहां पर थोड़ी देर के बाद खुद हेमंत सोरेन यहां पर पहुंचेंगे, जहां उनकी ताजपोशी होगी।
हम्म
राज्यपाल संतोष गंगवार उन्हें शपथ दिलाएंगे। इसके अलावा जो मुख्य अतिथि है उनके लिए बैठने के लिए अलग चेयर यहां पर लगाए गए हैं और जो पूर्व विधायक है, विधायक है, जो सिटिंग एमएलए है, उनके भी बैठने की व्यवस्था यहां पर किया गया है।
हम्म
तो यानी कि बड़ा कार्यक्रम है, बड़ा आयोजन का यहाँ पर व्यवस्था किया गया है। लेकिन आज सिर्फ मुख्यमंत्री ही शपथ लेंगे, क्योंकि मुख्य मुख्यमंत्री पद को लेकर जिस तरह से बातें आ रही थी उस बातों को विराम देते हुए मुख्यमंत्री चौदह मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन की आज ताजपोशी होगी।
हम्म
झारखंड के ये चौथी बार मुख्यमंत्री की शपथ ले रहे हैं हेमंत सोरेन। और सबसे बड़ी बात है कि इस शपथ ग्रहण समारोह में और भी जो विधायक मंत्रियों को शपथ लेनी थी, फिलहाल कैबिनेट मंत्री की शपथ आज यहाँ पर नहीं हो रही, सिर्फ हेमंत सोरेन ही यहाँ पर शपथ लेंगे। और बाकी जो कैबिनेट का विस्तार है वो कहा जा रहा है दो से तीन दिसंबर को होंगे। यानी पूरी तैयारियां हैं।
बिल्कुल सूरज देखिए मंच की भी तस्वीर आपने दिखाई, ऐसे में मंच में अगर हम बात करें तो हेमंत सोरेन के साथ कौन कौन से वो नेता होंगे जो कि मौजूद नजर आ सकते हैं, और साथ ही साथ सुरक्षा को लेकर के क्या कुछ तैयारी की गई है, क्या क्या इस सेगमेंट में यानी कि भीड़ को नियंत्रण करने के लिए, क्योंकि कार्यकर्ता भी शामिल हो रहे हैं ऐसा आपने बताया, तो ऐसे में किस तरीके से वो पूरी तैयारी की गई है?
कहा यह जा रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के छह देखिए, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जिस तरह से ताजपोशी आज होने हैं और मुख्यमंत्री के साथ अगर उस मंच की अगर हम बात करें तो जो बड़े चेहरे हैं जो बड़े चेहरे हैं वो यहाँ पर शामिल होंगे। जैसा हमने जिक्र किया, मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, भगवंत मान, इसके अलावा अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री यहाँ पर उस जो मुख्य मंच है वहां पर नजर आएंगे।
हम्म
इसके अलावा अगर बात करें जो सिटिंग विधायक है, जो छप्पन विधायकों का समर्थन इस बार जनादेश हेमंत सोरेन पार्ट टू सरकार को मिला है, अगुआ सरकार को मिला है, वो तमाम सभी विधायक स्टेज पे ही मौजूद होंगे।
हम्म
इसके अलावा जो और भी जो वीआईपी गेस्ट है जो अन्य स्टेट से आ रहे हैं उनके लिए भी अलग बैठने का व्यवस्था यहाँ पर किया गया है। जहां तक सुरक्षा की आपने बात करी अंकुर, तो एयरपोर्ट से लेकर रेडिसन ब्लू और रेडिसन ब्लू से लेकर जो मुख्य मंच है, समारोह स्थल है मोराबादी मैदान में भारी मात्रा पर फोर्सेस की तैनाती की गई है।
हम्म हम्म
एयरपोर्ट से लेकर यहाँ पर ऐसे कई जो बड़े अधिकारी हैं उन्हें डिप्यूट किया गया है, चाहे वो एसएसपी की बात कर ले, एसपी की बात कर ले, ग्रामीण एसपी की बात कर ले, डीएसपी की बात कर ले।
हम्म
और कहा यह जा रहा है कि 2000 से भी ज्यादा जवानों को तैनात किए गए हैं ताकि जो वीवीआईपी गेस्ट होंगे, वीआईपी गेस्ट होंगे, उनके कारकेट आने में मुख्य मंच तक किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। यानी कुल मिला के कहा जा सकता है कि सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था किए गए हैं। जो मुख्य अतिथि होंगे उनकी कारकेट को विशेष तौर पर सुरक्षा के लिहाज से यहाँ पर तैनात किए गए ताकि उनकी कारकेट में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो मुख्य मंच तक आने को लेकर।
हम्म हम्म
तो ये कह सकते हैं आज का दिन काफी ऐतिहासिक दिन है झारखंड के चौदह।
बिल्कुल देखिए ऐतिहासिक और अहम दिन जरूर रहना वाला है। वहीं सूरज, साथ में हम समझना चाहते हैं कि रेडिसन ब्लू का भी जिक्र आपने किया, तो ऐसे में क्या जो मेहमान आएंगे, क्योंकि हमने देखा लगातार तेजस्वी यादव की अगर हम बात करें तो कुछ ही देर में वो भी वहां पटना से रवाना होने वाले हैं, तो ऐसे में रेडिसन ब्लू में क्या उनके ठहरने और विश्राम के लिए व्यवस्था की गई है?
देखिए, बिल्कुल जो व्यवस्था है मुकम्मल व्यवस्था है। जो वीवीआईपी वीआईपी जो गेस्ट है उनके लिए अलग व्यवस्था किया गया है। उनकी जो कारकेट है वो अलग रूट से आएगी, उस रूट में कोई दूसरी गाड़ी प्रवेश नहीं करेगी।
हम्म हम्म
एक अलग लेयर बनाए गए हैं उन तमाम जो वीआईपी गेस्ट जो आएंगे उनकी कारकेट के लिए, उनके कारकेट के साथ जो उनके जो मुख्य गाड़ी होंगे उनके लिए एक अलग रूट यहाँ पर तय किया गया है।
हम्म
उस रूट में किसी भी प्रकार का अन्य वाहन प्रवेश नहीं करेगी। तो यानी सुरक्षा का लिहाज से एयरपोर्ट से लेकर मोराबादी मैदान जहां सभा स्थल है, व्यापक व्यवस्था यहाँ पर किया गया है ताकि परेशानी ना हो।
हम्म हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात है कि झारखंड में ये मुख्य हेमंत सोरेन इस बार अगर हम बात करें तो चौथी बार वो झारखंड की बागडोर संभालने जा रहे हैं।
हम्म।
इससे पहले भी आपने देखा कि उनकी जो पूर्ण कार्यकाल रही है 2019 में जब वो जीत के आए थे तो हालांकि पांच महीने के लिए उन्हें जेल जाना पड़ा, लेकिन इंडिया गठबंधन पूरी पांच साल अपने सरकार की पूरा की है।
हम्म।
अब ये पांच साल एक बार फिर झारखंड का बागडोर हेमंत सोरेन के हाथ में है, लेकिन इसमें चुनौतियां कई हैं अंकुर, क्योंकि चुनौती की अगर हम बात करें तो जिस तरह से उन्होंने वादा की है झारखंड की जनता से, जो मैनिफेस्टो में उन्होंने कहा था कि एक हज़ार की जगह पच्चीस सौ प्रतिमाह महिलाओं को दिया जाएगा, तो पचपन से साठ लाख महिलाएं हैं जिन्हें एक एक हजार रुपया भी दी जा रही है, लेकिन दिसंबर में उन्हें एक हजार से बढ़ाकर पच्चीस सौ दी जाएगी।
हम्म।
तो एक मुफ्त एक मुफ्त में इतनी भारी भरकम राशि हर महीने वो कहाँ से लेकर आएंगे।
हम्म।
इसके अलावा साढ़े चार सौ रुपये में गैस सिलेंडर देने की उन्होंने वादा करी है, वो उनके लिए एक चुनौती है। अबू आवास हो या फिर अन्य अन्य योजनाओं की हम बात कर लें तो ये कहीं ना कहीं उनके लिए चुनौती रहेगा ये पांच साल, क्योंकि एक बड़ी रकम।
हम्म। बिल्कुल, देखिए तमाम चुनौतियां और इससे कैसे वो पार पाते हैं इस पर भी नजर बिल्कुल रखनी होगी। लेकिन सूरज, साथ ही हम ये भी समझना चाह रहे हैं कि देखिए आपके पीछे जो मोराबादी मैदान में तैयारियां की गई, इसमें एक पोस्टर नजर आ रहा है और जोहार का जिक्र जगह जगह किया गया, आखिर उसके माध्यम से क्या कुछ मैसेज देने की ये तैयारी?
देखिए, जोहार शब्द का मतलब होता है आ, किसी भी व्यक्ति को जोहार का शब्द इसलिए प्रयोग करते हैं झारखंडवासी, उन्हें स्वागत के तौर पर जोहार किया जाता है, उन्हें प्रणाम किया जाता है।
हम्म।
तो ये मुख्य मंच आप मुख्य मंच के बगल में मैं आपको दिखाऊंगा, ये जितने भी यहाँ पे कटआउट लगाए गए हैं, जितने भी फ्लैग्स है आपने देखा, आप खुद यहाँ पे देखेंगे, चाहे वो मनीष सिसोदिया की बात कर रहे, तेजस्वी की बात कर ले, कपिल सिब्बल की बात कर ले, सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, शरद पवार, ये जो तमाम इंडिया गठबंधन के जो बड़े चेहरे हैं उनकी जो तस्वीर है, उनका ये फ्लैक्स यहाँ पर लगाए गए हैं, कटआउट लगाए गए हैं और हर फ्लैक्स में, हर तस्वीर में आपको जोहार नजर आएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सरकार के तरफ से ये व्यवस्था किए गए हैं, क्योंकि इंडिया गठबंधन के तहत झारखंड में एक भारी बहुमत के साथ एक बार फिर से हेमंत सोरेन रिटर्न हुए हैं। तो जाहिर सी बात है जो बड़े
बिल्कुल, यानी ये कहा जा सकता है कि बड़े नेताओं के बड़े पोस्टर के लगाने के साथ एक बड़ा मैसेज देने की ये तैयारी यहां पर जरूर की गई। हम लौटेंगे आपके पास, आप बने रहेगा हमारे साथ, तमाम अपडेट आपसे आगे भी लेंगे। देखिए फिलहाल मोराबादी मैदान में जो तैयारियां चल रही उसकी तस्वीरें आपने देखी, वहीं आगे बढ़ेंगे जहां पर हेमंत सोरेन सरकार का शपथ ग्रहण, तो वहीं शपथ ग्रहण समारोह में कई दिग्गज नेता हिस्सा लेंगे। देर शाम कैबिनेट बैठक में हेमंत सोरेन रहेंगे और कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर भी वो फैसला ले सकते हैं, जिसका जिक्र भी देखिए तमाम चीजों को लेकर किया जा रहा है। शपथ ग्रहण समारोह में जाए एक और कई दिग्गज नेता हिस्सा लेते हुए नजर आएंगे, तो इसके साथ ही देर शाम कैबिनेट बैठक में भी हेमंत सोरेन नजर आएंगे और ऐसे में उस बैठक के दौरान कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर वो फैसला ले सकते हैं। तो आज शपथ ग्रहण समारोह में जहां एक और कई दिग्गज नेता हिस्सा ले रहे हैं, मोराबादी मैदान में इसको लेकर के तैयारी चल रही है, तो वहीं देर शाम कैबिनेट बैठक भी करते हुए नजर आएंगे हेमंत सोरेन। हालांकि ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता लगातार सूरज हमारे साथ बने हुए हैं। सूरज देखिए, एक तरफ जहां शपथ ग्रहण, तो इसके बाद कैबिनेट बैठक भी रखी गई है और ऐसे में कहा यह जा रहा है कि उस बैठक में भी तमाम ऐसे प्रस्ताव हो सकते हैं जिन पर फैसला लिया जा सकता है। क्या ये जो मैया सम्मान योजना की राशि बढ़ाने की जो बात कही जा रही है, हालांकि जिसको एक मुद्दा भी बना के इस्तेमाल किया गया, यह भी उन्हीं फैसलों में से एक रहने वाला है और साथ ही साथ और कौन से महत्वपूर्ण फैसले होंगे जिन पर बात बनती हुई दिखाई दे सकती है?
देखिए, आज हेमंत पार्ट टू की शपथ ग्रहण है। शपथ ग्रहण के बाद एक कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है। ये कैबिनेट Ranchi के प्रोजेक्ट भवन में आहूत की गई है। जैसे शपथ ग्रहण खत्म होगी, शपथ ग्रहण समारोह जैसे ही खत्म होगा, मुख्यमंत्री कैबिनेट की बैठक करेंगे और कैबिनेट की बैठक में जिस तरह से उन्होंने कहा था कि हमारी सरकार बनते ही महिलाओं को पच्चीस सौ रुपये दी जाएगी, तो वो फैसला जिस तरह से कैबिनेट में लाया गया था उससे अब सरकार बनने के बाद आज उसे पारित की जाएगी। इसके अलावा और ऐसे कई महत्वपूर्ण जो फैसले हैं, चाहे अबू आवास की बात कर ले या फिर अन्य योजनाओं की बात कर ले या फिर चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर देने की बात कर ले, तो ये जो मुख्य मुख्य जो वादे हैं हेमंत सोरेन ने जो चुनाव के दौरान किए थे, उन वादों को आज कहीं ना कहीं कैबिनेट की बैठक के दौरान वो पूरा करेंगे, फैसला लेंगे, झारखंड की जनता को सौगात देंगे, क्योंकि आज सरकार अपनी दूसरे, दूसरी टर्म की शुरुआत उनकी आज से हो रही है, अबुआ सरकार की शुरुआत आज से हो रही है, तो ऐसी स्थिति में आज की कैबिनेट की बैठक काफी महत्वपूर्ण है।
हम्म। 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 हम्म।
हालांकि अभी देखना कि इसके अलावे और क्या कुछ वो फैसला लेते हैं कैबिनेट की बैठक में। जी
हम्म। हाँ, हालांकि देखिए एक ये जरूर है कि देखिए कितनी तेजी के साथ कहें हम कितनी जल्दी जल्दी सारे कार्यक्रम, क्योंकि जहां एक और आज जो शपथ ग्रहण तो इसके साथ ही तुरंत कैबिनेट बैठक होना और कई अहम प्रस्तावों पर इस दौरान कहा जा रहा है कि उन पर भी चर्चा हो सकती है और कई अहम प्रस्ताव ऐसे जिनको पास भी किया जा सकता है। तो क्या इसके जरिए भी एक मैसेज देने की कोशिश है कि कितनी गंभीर है इंडिया गठबंधन की यह सरकार, क्योंकि देखिए जैसे ही सत्ता में आते हैं तो फौरन ही हम तमाम आगे की चीजों को लेकर के काम में लग गए।
देखिए, बिल्कुल आप कह सकते हैं, क्योंकि एक चुनौती भी है, क्योंकि अभी मंत्रिमंडल की बंटवारा में अभी थोड़ी विलंब है, क्योंकि मंत्रिमंडल का बंटवारा यानी हेमंत कैबिनेट का विस्तार कहा जा रहा है दो से तीन दिसंबर के बीच होनी है। तो इसमें कई ऐसे जो चेहरे हैं उसे रिप्लेस किए जाएंगे, जो पुराने चेहरे थे कुछ चेहरों को रिप्लेस किया जाएंगे, कुछ नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। कहा जा रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के कोटे से छः मंत्री होंगे और कांग्रेस कोटे से चार होंगे, राजद कोटे से एक होंगे। माले यानी लेफ्ट, लेफ्ट ने अभी तक किसी प्रकार का फैसला नहीं लिया, क्योंकि झारखंड में इस बार इंडिया गठबंधन के चुनाव के तहत माले ने दो सीट हासिल की है झारखंड से, तो वो भी कहीं ना कहीं मंत्री पद के दावेदार हो सकते हैं। लेकिन कहा जा रहा है कि कांग्रेस और भी मंत्री पद को लेकर प्रस्ताव अपना बढ़ा सकते हैं। कहा जा रहा है कि फिलहाल चार मंत्रियों को कैबिनेट में शामिल किया जाएगा, चार चेहरों को शामिल किया जाएगा, लेकिन उन्होंने कहना कि हमें भी छः मंत्री पद का हिस्सा इस कैबिनेट में दी जाए। तो कई अभी इस तरह के जो वाक्य है वो अभी फिलहाल सामने आएंगे, लेकिन एक चुनौती है। हालांकि देखिए अभी कैबिनेट का विस्तार नहीं हुआ है, तो ये आने वाले कुछ दिनों में ये समीकरण स्पष्ट हो जाएगा कि कौन पार्टी से कितने मंत्री होंगे हेमंत कैबिनेट में और किसे किसे किस किस विभाग का दायित्व दिया जाता है। ये फिलहाल थोड़ा इंतजार करना होगा, लेकिन हाँ, ये कुल मिला के यही कि कैबिनेट का जो विस्तार है बहुत जल्द हो जाएगा।
तमाम तस्वीरें अभी ऐसी हैं जो कि फिलहाल धुंधली जरूर है, लेकिन समय के साथ जरूर वो आ, साफ होते हुए नजर आएंगे और उस पर भी हम आगे आपसे अपडेट लेंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस तमाम जानकारी को साझा करने के लिए। वहीं देखिए हेमंत सोरेन झारखंड के जहां चौदहवें मुख्यमंत्री के तौर पर थोड़ी देर में शपथ लेंगे, तो वहीं शपथ समारोह में मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल समेत कई बड़े चेहरे और कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी इसमें शामिल हो रहे हैं। और हेमंत सोरेन शपथ ग्रहण के बाद देर शाम कैबिनेट की बैठक भी करते हुए नजर आएंगे, जिसमें हेमंत सोरेन कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर फैसला लेंगे। झारखंड में पूर्ण बहुमत के साथ ही एक बार फिर हेमंत सोरेन पार्ट टू अगले पांच सालों तक सत्ता की बागडोर संभालने वाले हैं और हालांकि ऐसे कई चुनौतियां हेमंत सोरेन के सामने रहने वाली हैं, हालांकि उससे वो कैसे पार पाते हैं यह भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल मोराबादी की मैदान की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर मंच से लेकर के वहां पर आने वाले लोगों के लिए तमाम तैयारियां प्रशासन की ओर से की गई हैं। मुस्तैदी के साथ प्रशासन ने तमाम ये तैयारियां की हैं। बड़े बड़े पोस्टर इंडिया गठबंधन के नेताओं के साथ लगाए गए हैं। जोहार शब्द का इस्तेमाल किया गया, यानी कि बड़े पोस्टर के साथ ही एक बड़ा मैसेज देने की कोशिश यहां पर की जा रही है और इसको लेकर के बड़े पैमाने पर यहां पर यह तैयारी की गई है।
कि चुनाव के दौरान हमने ये देखा कि 2019 में जो वादे किए गए थे वो कई सारे वादे पूरे नहीं हुए। तो सबसे पहले हम ये उम्मीद करेंगे कि झारखंड सरकार जो है अपने अधूरे वादे जो पिछले पाँच साल के थे उसको पूरा करे और इसके अलावा जितना भी उन्होंने वादा झारखंड से किया था उन सबको भी पूरा करे। और साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे कि मंत्रिमंडल का भी गठन होगा, सीएम साहब शपथ लेंगे, तो मंत्रिमंडल के साथ साथ बहुत सारे आयोग जो यहाँ पर झारखंड में है जो कि जनता के लिए काम करते हैं, जो कि नॉन फंक्शनल है, जैसे कि झारखंड बाल संरक्षण आयोग का जो अध्यक्ष का पद है वो डेढ़ साल से खाली है, Ranchi चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के अध्यक्ष का पद जो है लगभग डेढ़ साल से खाली है, महिला आयोग का पद खाली है, सूचना आयोग का पद खाली है। तो ये ऐसे आयोग के पद को जल्दी से भरा जाए। और सबसे बड़ी बात है कि जो झारखंड में नगर निकाय है, नगर परिषद है, हमारा जो अर्बन पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं पिछले पाँच सालों से जो अधिकारियों के भरोसे चल रहा है, अकाउंटेबिलिटी कंप्लीटली मिसिंग है। इसलिए हम चाहेंगे कि नगर परिषद के चुनाव हो, नगर निगम के चुनाव हो और वो जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो जल्द से जल्द जनप्रतिनिधियों के हाथ में जो जाए ताकि जनता का विकास जो हो सके अच्छे से।
झारखंड के चौदह मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन की एक बार फिर आज ताजपोशी हो रही है। ये देखिए, ठीक हमारे पीछे एक भव्य मंच बनाया गया है, जहां थोड़ी देर के बाद मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन शपथ लेते हुए दिखाई देंगे। इस शपथ ग्रहण समारोह में ऐसे कई गेस्ट यहां पर पहुंच रहे हैं, चाहे वो मल्लिकार्जुन खड़गे की बात कर ले, राहुल गांधी, भगवंत मान, अरविंद केजरीवाल, ममता बनर्जी, इसके अलावा तेजस्वी यादव, सपा नेता अखिलेश यादव समेत ऐसे कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी इस कार्यक्रम में, इस समारोह में हिस्सा लेंगे। और ये एक बड़ा आप देख सकते हैं कि पांच लेयर का बैठने के लिए जो कार्यकर्ता है, जो इंडिया गठबंधन के समर्थक है, उनके लिए ये तमाम चीजें बनाए गए हैं। लगभग एक लाख से भी ज्यादा लोग आज मोराबादी मैदान की <coughs> वो गवाह बनेंगे, क्योंकि झारखंड के चौदह मुख्यमंत्री के तौर पर एक बार फिर हेमंत सोरेन की ताजपोशी हो रही है। हालांकि कैबिनेट मंत्रियों का विस्तार अभी नहीं हो रहा, सिर्फ मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन आज शपथ लेंगे। बाकी मंत्रियों की अगर हम बात करें तो वो दो तारीख के बाद कहा जा रहा है, यानी दो दिसंबर के बाद वो शपथ लेंगे। कहा इसमें यह जा रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के छह मंत्री पद की शपथ लेंगे, कांग्रेस के चार, राजद कोटे से एक, एक विधायक को मंत्री बनाया जाएगा। हालांकि कैबिनेट की विस्तार अब कुछ दिन के बाद हो जाएगी। मुख्यमंत्री के तौर पर आज शपथ ले रहे हैं झारखंड के, ये चौथी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं हेमंत सोरेन। हालांकि चौदहवें मुख्यमंत्री के तौर पर आज उनकी ताजपोशी होनी ही है। तो ये कह सकते हैं कि एक बड़ा समारोह का आयोजन किया गया है। एक बड़ी जनादेश के बाद एक बार फिर झारखंड में इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। इंडिया गठबंधन की अगर बात करें तो इस बार भारी बहुमत के साथ सरकार वापसी की है। छप्पन विधायकों का समर्थन है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पास। तो ये कह सकते हैं कि बड़ा जनादेश के साथ झारखंड में एक बार फिर सत्ता संभालने के लिए हेमंत सोरेन को मौका मिला है। हालांकि देखिए, अपनी चुनावी वादे में कई ऐसे घोषणाएं मुख्यमंत्री की है, चाहे वो साढ़े चार सौ रुपया सिलेंडर देने की बात कर ले, अबू आवास की बात कर ले, या फिर महिलाओं को एक हजार की जगह पच्चीस सौ रुपया देने की प्रति माह की जो उन्होंने घोषणा की है, उनके लिए कहीं ना कहीं एक बड़ी चुनौती होगी। हालांकि अभी देखना कि ये पाँच साल एक बार फिर सत्ता का बागडोर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन संभालने वाले हैं, तो ये पांच साल कैसा रहेगा ये फिलहाल हमें और थोड़ा इंतजार करना होगा। अपने वीडियो जन समिति के साथ सूरज, न्यूज नेशन, Ranchi.